हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Creative Vinni में। जैसा कि हमने आप लोगों को बताया था कि हम बिगिनर्स के बिगिनर्स के लिए जिनको सिलाई बिल्कुल भी नहीं आती है उनके लिए सिलाई क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। आज हमारी क्लास का फर्स्ट डे है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको सिर्फ सिलाई में यूज़ आने वाले tooles या सामग्री की जानकारी दूंगी कि आपको कौन-कौन से tooles की आवश्यकता होगी जब आप सिलाई सीखेंगे। बिगिनर्स को इसमें ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप दो या तीन चीज़ें ऐसी होती है। सबसे पहले हमारे यहाँ पर है एक नोटबुक। आप इस तरह से प्रैक्टिकल बुक एक परचेस कर लीजिए ताकि आप जब जो भी मैं आपको नोट्स बनाऊँ और जो भी हम आपके यहाँ थ्योरी लिखेंगे तो इसके लिए आपको नोटबुक की आवश्यकता होगी। ये एक प्रैक्टिकल बुक है जिसके अंदर हमारी एक साइड तो इस तरह से प्लेन होती है और सेकंड साइड जो हमारी होती है उसमें लाइनिंग होती है। तो जो प्लेन साइड हमारी रहेगी उसमें हम ड्राफ्टिंग करेंगे और जो हमारी लाइनिंग वाली साइड है इसमें आप थ्योरी या नोट्स लिखनी। हमारी आ जाती है सीजर। सीजर के लिए मैं यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन रख रही हूँ। देखिए इस तरह से एक सीजर ये होती है हमारी जो हम टेलस वगैरह का यूज़ करते हुए देखा होगा आपने ये, और दूसरी सीज़र हमारी ये प्लास्टिक की सीज़र है, तो ये थोड़ी हल्की होती है। अगर आप बिगिनर हैं तो मैं आपको ये वाली सीज़र सजेस्ट करूँगी क्योंकि इसे चलाना और इसे हैंडल करना आसान है। ये वाली जो हमारी सीज़र होती है वो काफ़ी भारी होती है। अगर आप बिगिनर हैं तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है शुरू शुरू में चलाने में, तो आप ये वाली परचेस करें। इसके बाद हमारा आ जाता है स्केल। यहाँ मैं आपको दो स्केल बता देती हूँ, एक ये बड़ी वाली और इस तरह से छोटी वाली स्केल। छोटी वाली स्केल आपको ड्राफ्टिंग वगैरह में जब आप बुक आ, सिलाई की नोटबुक बनाओगे उसमें आपको काम आएगी। और इसके बाद ये आ जाती है हमारी बड़ी वाली स्केल। जब हम क्रॉस में निशान लगाएंगे तो उन निशानों को मिलाने के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। जब बिगिनर होते हैं तो हम निशान हमारे सीधे नहीं लगते हैं, तो आप जब स्केल की सहायता से उनको मिलाएंगे तो अच्छे से लग पाएंगे। देखिए इसके बाद हमारी आ जाती है ये क्लोथ्स की चाक है। इस तरह से आप इस पे निशान लगाने के लिए इनको यूज़ कर सकते हैं। आप वाइट चौक आती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह की कलर चौक का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा लास्ट में आ जाता है इंच टेप। देखिए इंच टेप सबसे इम्पॉर्टेंट है, इसी से हम मेज़रमेंट लेते हैं और इसी से निशान लगाते हैं। लेकिन लास्ट में मैंने इसीलिए लिया है इसे ताकि मैं इंच टेप के बारे में आपको और जानकारी दे सकूं। देखिए इंच हो आपको नहीं पता है इंच टेप के बारे में तो मैं आपको यहाँ पर जानकारी दे देती हूँ।
इंच टेप पर आपको दिख रहा होगा वन टू थ्री इस तरह से इस पर निशान लगे हुए हैं। ये इस इस साइड जो हमारे निशान लगे हुए हैं वो इंच में है। ये एक इंच, दो इंच, तीन इंच, चार इंच, इस तरह इंच में हम निशान लगाना, जब भी हम कपड़े पर निशान लगाएंगे तो इंच में ही लगाएंगे। इसके पीछे आप देख रहे होंगे इस तरह से छोटे-छोटे पार्ट्स में दिए हुए हैं, तो ये हमारे सेंटीमीटर के निशान हैं और इस तरह से हमारे इंच के निशान हैं। कपड़े पर मेजरमेंट लगा, कपड़े पर निशान लगाएंगे तो इस तरह इंचेस में ही निशान लगाएंगे। ये हमारा एक इंच, ये हमारा दो इंच। और अगर हमें पॉइंट में निशान लगाने हो तो एक इंच के बाद में ये हमारा एक पॉइंट एक इंच जो बारीक बारीक लाइनें दी हुई है, एक पॉइंट दो इंच, ये हमारा एक पॉइंट तीन इंच और ये डेढ़ इंच, ये हमारा टू इंच टू इंच हो जाएगा। ये हमारे इंचेस के निशान हैं और जो ये बारीक बारीक लाइनें दी हुई है हमारे पॉइंट्स हैं। जो हमारी पूरी मेज़रमेंट टेप है वो सिक्सटी इंच यानी साठ इंच की होती है। देखिए इस तरह से आपको पूरी जो हमारी इंच टेप होगी वो साठ इंच होगी। देखिए इसके बाद जब हम हाइट के बारे में फिट से बात करते हैं, हमारी फाइव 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 टू इस तरह से, तो हमारा एक फीट इंच में हम कैसे नापेंगे उसको, एक फीट हमारा होता है बारह इंच, बारह इंच के बराबर हमारा एक फीट होता है। तो इस तरह से हमारी जो पूरी इंची टेप होगी वो पाँच फीट की होगी। ये साठ इंच की हमारी इंची टेप की लंबाई है तो पूरी लंबाई इसकी पाँच फीट है। तो यहाँ आप ध्यान रखिए एक फीट हमारा होता है बारह इंच का। इसके साथ ही हमारा कपड़ा एक मीटर, एक मीटर कपड़े की जो लंबाई होती है वो थर्ट इंच में अगर हम नापेंगे तो थर्टी थर्टी नाइन, उनतीस इंच मतलब एक मीटर क्लोज, एक मीटर हमारा होता है उनतीस इंच का। तो इस तरह से मैंने बिगिनर्स के लिए इंची टेप से जुड़ी थोड़ी सी जानकारी दी है। आप बस अभी इसी को ध्यान रखिए कि आपको इंच में इस तरह से निशान लगाना है, कपड़े पर निशान लगाएंगे, मेज़रमेंट इससे नापेंगे और कपड़े पर निशान लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से हम इनका यूज़ करेंगे। तो देखिए इस तरह इस तरह मैंने फर्स्ट video में आपको tooles के बारे में जानकारी दी है कि आपको सिलाई सीखने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। इसके साथ ही मैंने आपको मेज़रमेंट टेप के बारे में थोड़ी सी जानकारी दी है कि किस तरह से मेज़रमेंट टेप हमारी होती है और किस तरह से हम इसमें निशान लगाएंगे। जब हम आगे सिलाई के लिए मेज़रमेंट टेप का उपयोग करेंगे, निशान लगाएंगे, तो आपको इसके बारे में जानकारी और मिलती जाएगी। इस तरह से जैसे जैसे सिलाई क्लास के video हम बनाते जाएंगे आपके सारे डाउट क्लियर होते जाएंगे। यहाँ मैंने आपको थोड़ी सी जानकारी दी है कि किस तरह से आपको इस तरह से बिगिनर्स के लिए इन टूल की आवश्यकता होती है। इसके बाद अगले video में मैं आपको बॉडी मेज़रमेंट से नाप लेना और साथ ही साथ कपड़े पर किस तरह से हम नाप ले सकते हैं वो बताऊंगी। तो I hope आपको मेरा ये video पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.